ठीक, तो ये पहला पेज था, फिर ये दूसरा और ये तीसरा। इसके अलावा आपके लिए एक सरप्राइज है जो कि ये चौथे पेज में है, जिसको अभी मैं दिखा नहीं रहा हूँ। ठीक है, तो और शुरू करते हैं इसको पढ़ना।
तो आज हम Mind map देखने जा रहे हैं Animal kingdom का, ठीक है। इसके पहले तीन चैप्टर का Mind map हम देख चुके हैं, जिसमें हमने प्लांट किंगडम का देख लिया था, द लिविंग वर्ल्ड का और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, इन तीनों का हम देख चुके थे, ठीक है। तो Mind map उन, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं। तो लगभग 20-25 मिनट में हम एकदम पूरे को, पूरे चैप्टर को अच्छे से खत्म कर सकते हैं Mind map से, यही फायदा होता है कि, ठीक है। तो तीन चैप्टर का कर चुके हैं, आज हमारा चौथा चैप्टर है Animal kingdom, और यहाँ पे आपके लिए एक सरप्राइज भी है बहुत ही अच्छा, क्योंकि जो NEET के बच्चे होते हैं जनरली NEET के, उनको क्या होता है कि कई सारे एग्जाम्पल्स याद करने होते हैं, बहुत सारे, ठीक है। जैसे पोरीफेरा है, सीलेंट्रेटा, इन सब के एग्जाम्पल याद करने होते हैं, तो उनको एग्जाम्पल बहुत ज्यादा हो जाते हैं और समझ में नहीं आता, कंफ्यूजन होती है, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स के लिए मैंने एक अलग चार्ट पेपर तैयार किया, चार्ट पेपर नहीं सिंपल पेपर तैयार किया है, ठीक है। और उनके एग्जाम्पल्स का एकदम अच्छे से मैंने वहां पे वो समझा दिया है, जिससे कि आप एकदम कंफ्यूज नहीं होंगे कि किस जगह पे कौन सा एग्जाम्पल आपको याद रखना, ठीक है, ठीक है। तो अभी फिलहाल Mind map देखते हैं, फिर अगर आपको एग्जाम्पल देखना होगा तो आप वीडियो को आखिरी तक ले जाइएगा, ठीक। तो शुरू करते हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन से। Animal kingdom में अ, छह बेसिस लिए गए हैं क्लासिफिकेशन के। पहला है level of organisation. Level of organisation बताता है किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है। जैसे पोरीफेरा में सेल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, सीलेंट्रेटा में टिश्यू लेवल का और प्लेटीहेलमिन्थेस में ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक। फिर आते हैं दूसरे पे सिमेट्री। सिमेट्री तीन तरह की बताई गई है। पहली रेडियल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री क्या होती है कि जिसमें, अ, सेंटर से पास करता हुआ कोई भी प्लेन, अ, जो होगा वो ऑर्गेनिज्म को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। बाइलेटरल सिमेट्री, बाइलेटरल सिमेट्री में सिर्फ एक ही प्लेन ऐसा होगा सेंटर से पास करता हुआ जो कि ऑर्गेनिज्म को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर सकता है, ठीक है। एसिमेट्रिकल में कोई भी प्लेन डिवाइड नहीं कर सकता, यानी एकदम सिमेट्री पाई ही नहीं जाएगी इसमें, ठीक। तो रेडियल, बाइलेटरल, एसिमेट्रिकल, तीन चीज आपको सिमेट्री में ध्यान रखनी है। फिर आते हैं एम्ब्रियोनिक लेयर। एम्ब्रियोनिक लेयर दो तरह की, अगर दो होंगी तो डिप्लोब्लास्टिक, अगर तीन एम्ब्रियोनिक लेयर होंगी तो ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अब इसमें एक किस, एक मिनट में थोड़ा सा जूम कर देता हूं जिससे आपको सही से दिखे, हाँ ठीक है। तो अब इसमें एक केस आ जाता है सीलेंट्रेटा का। सीलेंट्रेटा जो है इसमें एक एक्स्ट्रा लेयर पाई जाती है मीजोग्लिया नाम की। अब पूछा जाए कि ये, देखिए अगर मीजोग्लिया को कंसीडर करें तो टोटल इसमें तीन लेयर होगी, लेकिन ये फिर भी डिप्लोब्लास्टिक माना जाएगा, ठीक है। तो सीलेंट्रेटा जो है वो है तो डिप्लोब्लास्टिक, लेकिन इसमें तीसरी लेयर एक एक्स्ट्रा पाई जाती है जिसको हम मीजोग्लिया कहते हैं, ठीक। फिर आते हैं सीलोम में। सीलोम के अकॉर्डिंग तीन तरह के एनिमल होंगे, सीलोमेट जिसमें सीलोम पाई जाएगी, एसीलोमेट जिसमें नहीं पाई जाएगी, और स्यूडोसिलोमेट जिसमें पार्शियल, अ, टाइप की प्रेजेंट होती है, ठीक है। स्यूडोसिलोमेट का एक अकेला एग्जांपल है एस्केहेलमिन्थिस। एस्केहेलमिन्थिस एक अकेला फाइलम है जिसमें स्यूडोसिलोमेट की कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक। तो सीलोम में आपको ये जरूर ध्यान रखना है तीसरा पॉइंट कि स्यूडोसिलोमेट जो होता है वो सिर्फ एस्केहेलमिन्थिस वाले फाइलम में देखने को मिलता है बस, और कहीं पूरे चैप्टर में आपको स्यूडोसिलोम नहीं देखने को मिलेगा। ये इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है NEET बोर्ड्स दोनों के लिए, ठीक।
फिर आते हैं सेगमेंटेशन। सेगमेंटेशन के अकॉर्डिंग, सॉरी, सेगमेंटेशन मतलब क्या होता है कि सेगमेंट में बॉडी का डिवाइडेड होना, और ये सिर्फ तीन फाइलम में पाया जाता है, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा। सिर्फ इन्हीं तीन फाइलम में सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा, ठीक। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, मैंने एक जगह समराइज करके लिख दिया क्योंकि NCERT ये चीज अलग अलग जगह पे लिखता है, ठीक है। आप पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तब आपको ये तीन चीज यहाँ पे पता चलेगी, ठीक है, लेकिन मैंने एक जगह पे लिख दिया तो आपको तुरंत पता चल गई, ठीक। फिर है नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड एक तरह की छोटी सी पतली सी रस्सी टाइप की होती है, ठीक है। ये मीजोडर्मली डिराइव्ड होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मीजोडर्म से बनाई गई होती है, मतलब मीजोडर्म वाली जो लेयर होती है उससे निकली हुई होती है, ठीक। तो नोटोकॉर्ड जो होता है मीजोडर्मली डिराइव्ड होती है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, और सिर्फ कॉर्डेट में पाई जाती है, ठीक है, ओनली कॉर्डेट्स। तो ये हो गए हमारे छह के छह बेसिस, मतलब जिस बेस पे, बेस पे क्लासिफिकेशन किया गया, ठीक। हाँ, तो ये हो गए हमारे छह बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। और अब हम आगे बढ़ेंगे और एक एक करके सारे फाइलम को पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। तो मैं, अच्छा, मैंने किस अकॉर्डिंग से आ, किया है, मतलब अरेंजमेंट किया है, एक चीज एक बार दिखा देता हूँ। जैसे मैंने पोरीफेरा यहाँ किया है, फिर सिलेंट्रेटा, और नंबरिंग कर दिया मैंने, फर्स्ट, सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, इस तरह से, ठीक। तो नंबरिंग से क्या होता है कि नंबरिंग से आगे फायदा आपके समझ में आएगा, नंबरिंग जरूरी है, ठीक है। तो ये ये याद रखिएगा, आप नंबरिंग के हिसाब से पढ़िएगा। जैसे पहला पॉरीफेरा, फिर सिलेंट्रेटा, फिर तीसरा टीनोफेरा, फिर चौथा प्लेटिहेलमिन्थेस, इस टाइप से, ठीक। तो एक इसी के अकॉर्डिंग मैंने दूसरा वाला पेज भी तैयार किया, ठीक, और इसी के अकॉर्डिंग अगला पेज भी, ठीक। तो ये तीन पेज का टोटल Mind map है, ठीक है। तो एक एक करके हम तीनों पेज पढ़ेंगे। PDF की आप टेंशन ना लीजिए, PDF आपको उसमें मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा और आप उससे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक, तो एक सेकंड। तो अब हम आते हैं पोरीफेरा पे। जो पोरीफेरा है इसमें चार पांच पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पहला, वाटर कैनाल सिस्टम इसमें पाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछ लिया जाता है। वाटर कैनाल सिस्टम में दो दरवाजे होते हैं, एक दरवाजा तो ऑस्टिया, ऑस्टिया से पानी अंदर आता है, और दूसरा दरवाजा है ऑस्कुलम, ऑस्कुलम से पानी बाहर जाता है, और स्पॉन्जोसील में पानी भरता है, ठीक है। तो ऑस्टिया से अंदर आया, स्पॉन्जोसील में भर जाता है पानी, फिर ऑस्कुलम से बाहर चला जाता है, ठीक। तो वाटर कैनाल सिस्टम यही है, इसमें दो दरवाजे होते हैं, एक कमरा जिसमें पानी भरता है, ठीक। फिर काइनोसाइट्स, काइनोसाइट्स नाम की कॉलर सेल्स पाई जाती हैं इसी स्पॉन्जोसील के अंदर, यानी कमरे के अंदर कॉलर सेल्स पाई जाती हैं जिसको काइनोसाइट्स कहते हैं, ठीक। फिर है इनका स्केलेटन जो होता है पोरीफेरा में, ये बना होता है स्पॉन्जिन फाइबर्स का, या फिर इसी को स्पाइक्यूल्स कहते हैं, ठीक। फिर एग्जाम्पल है साइकॉन और यूस्पॉन्जिया, ठीक। अब एग्जाम्पल आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे थोड़ा कम दिया है क्योंकि मैंने एग्जाम्पल के लिए एकदम अलग ही वो बना डाला है, ठीक है, अलग पेपर बना डाला है, ठीक। तो यहाँ पे एग्जाम्पल मैं ये एक एक या दो या तीन इस तरह दे दूंगा, हालांकि इसके अलग नाम भी होते हैं, जैसे साइकॉन को स्काइफा बोला जाता है, लेकिन ये चीज मैंने यहाँ पे नहीं लिखा क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड यहाँ पे हो जाता है, तो मैंने अलग पेपर बना दिया है। उस दूसरे वाले पेपर में आपको इस, ये साइकॉन जो है इसका दूसरा नाम क्या होता है, जैसे यूस्पॉन्जिया जो होता है इसको बाथ स्पंज कहते हैं, तो बाथ स्पंज यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन अब अगले पेपर में आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिंपल एग्जांपल दे दिया है, बाकी एग्जांपल जो लोग NEET के हैं उनको खास कर इस वीडियो को आखिरी तक देखना, ठीक। जो बोर्ड्स के हैं वो मतलब उनको काम चल जाएगा इतने में, वो एक एक दो दो एग्जाम्पल सारे फाइलम का याद रखेंगे तो काम चल जाएगा, लेकिन जो NEET वाले हैं उनको वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना है, ठीक। तो पोरीफेरा है, इसमें आपको ये पांच पॉइंट ध्यान में रखने हैं। फिर दूसरे नंबर पे आ जाते हैं सीलेंट्रेटा। सीलेंट्रेटा को कॉमनली हम निडेरिया भी कहते हैं, दोनों एक ही नाम है, ठीक। निडेरिया इसलिए कहते हैं क्योंकि इनमें नीडोब्लास्ट नाम की सेल्स पाई जाती हैं। नीडोब्लास्ट में हैव निमेटोसिस्ट। निमेटोसिस्ट क्या होता है? एक तरह की सुई होती है या कह लीजिए कांटा होता है। इस कांटे को कहते हैं स्टिंगिंग कैप्सूल। स्टिंग मतलब होता है चुभना, ठीक है। तो ये कांटा चुभता है, तो हैव निमेटोसिस्ट, निमेटोसिस्ट यानी स्टिंगिंग कैप्सूल, ठीक। अब जो सीलेंट्रेटा होते हैं इसमें दो बॉडी फॉर्म होते हैं, एक होता है पॉलिप, एक होता है मेडुसा। तो पॉलिप और मेडुसा दो अलग अलग तरह के फॉर्म होते हैं। जो पॉलिप होता है वो सिलेंडर के तरह का होता है देखने में, ठीक। और हाइड्रा एक एग्जांपल है इसका। हाइड्रा आपने देखा होगा, बुक में फिगर बने होते हैं जनरली। फिर दूसरा मेडुसा। मेडुसा जो होता है अम्ब्रेला के फॉर्म का होता है, अम्ब्रेला शेप का, जैसे कि ऑरेलिया। ऑरेलिया यानी जेलीफिश, आपने जेलीफिश देखी होगी, थोड़ा छाते की तरह दिखती है, ठीक है। तो बॉडी बॉडी फॉर्म में पॉलिप और मेडुसा ये दोनों है, याद रखिएगा। फिर है मेटाजेनेसिस। मेटाजेनेसिस क्या होता है? अल्टरेशन ऑफ जनरेशन, यानी पॉलिप से मेडुसा का बनना और मेडुसा से पॉलिप का बनना, इसे कहते हैं मेटाजेनेसिस। और ये देखा जाता है ओबेलिया में, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओबेलिया एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि बहुत पूछा जाता है, ठीक। तो सीलेंट्रेटा में आप ओबेलिया जरूर याद रखिएगा। तो दो फाइलम हमने कंप्लीट कर लिया, आप देख रहे हैं आप कितनी जल्दी हो रहा है, ठीक है। यही फायदा होता है Mind map का। फिर आते हैं टीनोफोरा पे। टीनोफोरा को हम कॉमनली सी वॉलनट या फिर कॉम जेली कहते हैं। ये सिर्फ मैरीन होते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है NEET के लिए। बोर्ड वाले याद करें या फिर ना याद करें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो NEET वाले हैं वो इसे जरूर याद रखें कि ओनली मैरीन होता है, सिर्फ मैरीन होता है, ठीक है। Eight rows of ciliated comb plates, इनमें आठ रो पाई जाती है सीलिएटेड कॉम्प्लेट्स की। सीलिएटेड है मतलब लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। फिर शो बायोल्यूमिनेसेंस। बायोल्यूमिनेसेंस मतलब होता है चमकना, जैसे जुगनू जो होता है वो चमकता है ना, लाइट एमिट करता है, वैसे ही जो टीनोफोरा के मेंबर होते हैं वो भी लाइट एमिट करते हैं, इसे कहते हैं बायोल्यूमिनेसेंस। एग्जाम्पल है प्लूरोब्रैकिया, ठीक। ये एक एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखना है। तो तीसरा फाइलम हो गया ये। अब आते हैं चौथे पे। चौथा फाइलम है प्लेटी हेलमिन्थिस। प्लेटी हेलमिन्थिस को हम कॉमनली हम फ्लैट वर्म कहते हैं, ठीक है। फ्लैट होते हैं ये। इनमें फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं जो कि ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करती है, ठीक है। एक्सक्रीशन मतलब वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालना, ऑस्मो रेगुलेशन मतलब होता है पानी का रेगुलेशन करना, पानी को मतलब मेंटेन करना, ठीक है। इसका एग्जांपल है प्लेनेरिया और फैशियोला, ठीक है। प्लेटी हेलमिन्थिस में खासकर आपको फ्लेम सेल जरूर याद रखनी है, ठीक है। और नाम मिलता जुलता है, मतलब मिलता जुलता है, जैसे फ्लेम सेल है, फ्लैट वर्म है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा फ्लेम सेल को खासकर। तो ये चार पूरे हो गए हमारे, ठीक। तो आप देख रहे हैं आप कितनी जल्दी हो सकता है, ठीक है। चार हो गए। अब हम आते हैं पांच पे। ये है, ये है हमारा पांचवा। पांचवा फाइलम है एस्केहेलमिन्थिस। एस्केहेलमिन्थिस में ए, मतलब एस्केहेलमिन्थिस को कॉमनली हम राउंड वर्म कहते हैं और ये स्यूडोसिलोमेट होते हैं। ये मैं दूसरी बार यहाँ पे लिख रहा हूँ तो समझ लीजिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एस्केहेलमिन्थिस एक अकेला फाइलम है जो कि स्यूडोसिलोमेट होता है। इनमें हैव मस्कुलर फेरिंग्स, ये मैच द फॉलो, जैसे मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें बहुत आ जाता है, ठीक है। तो एस्केहेलमिन्थिस में मस्कुलर फेरिंग्स होता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। इसका एग्जाम्पल है एस्केरिस, ठीक। तो ये पांचवा एस्केहेलमिन्थिस हो गया। फिर आते हैं छठे पे। छठवां जो होता है इसको, ये है फाइलम एनेलिडा। एनेलिडा में मेटामेरिज्म पाया जाता है, यानी ट्रू सेगमेंटेशन। अभी जस्ट पहले मैंने आपको बताया था, एक सेकंड, इस पेपर पर वापस आते हैं। जब मैंने सेगमेंटेशन बताया था तो आपको बताया था एनालिडा में पाया जाएगा, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा। तो एनालिडा भी हम पढ़ रहे हो, आप देख लीजिए फिर से यहाँ पे लिखा है एनालिडा में मेटामेरिज्म पाया जाता है, यानी ट्रू सेगमेंटेशन, सही तरीका का सेगमेंटेशन जो होता है उसी को मेटामेरिज्म कहते हैं, ठीक। एनालिडा में पैरापोडिया पाया जाता है नेरिस में, नेरिस नाम का एक एनालिड है जिसमें पैरापोडिया पाया जाता है जो कि लोकोमोशन में हेल्प करता है, ठीक। तो नेरिस एग्जाम्पल है, याद रखिएगा, नेरिस में पैरापोडिया पाया जाता है जो कि लोकोमोशन में हेल्प करता है। फिर नेफ्रीडिया इनमें पाया जाता है। नेफ्रीडिया एक तरह की स्पेशल सेल्स होती हैं जो कि ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं। जैसे पिछले अभी आपने एक और फाइलम में पढ़ा था ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में, जो प्लेटी हेलमिन्थेस था उसमें फ्लेम सेल थी, यहाँ पे क्या है नेफ्रीडिया, ठीक। तो एनालिडा में नेफ्रीडिया है जो कि ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करती है। इनका एग्जाम्पल है नेरिस, अर्थवर्म और लीच, ठीक। ये तीन एग्जाम्पल यहाँ दिए गए, बाकी एग्जाम्पल मैं आपको दूसरे वाले पेज पे दिखाऊंगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए आप वेट करिएगा, ऐसा नहीं कि मैंने एग्जाम्पल छोड़े, एक भी एग्जाम्पल मैंने नहीं छोड़े, सारे के सारे एग्जाम्पल आपको अच्छे समझाया, ठीक। फिर आते हैं आर्थ्रोपोडा पे। आर्थ्रोपोडा इज लार्जेस्ट फाइलम, सबसे ज्यादा ऑर्गेनिज्म आर्थ्रोपोडा में है, सबसे ज्यादा स्पीसीज, ठीक है। हैव काइटिनस एंडोस्केलेटन, इनका एंडोस्केलेटन जो होता है वो काइटिन का बना होता है, तो chitinous endoskeleton. Have joint appendages, इनके अपेंडेज जो होते हैं ज्वाइंट होते हैं, अपेंडेजेस मतलब हाथ पैर, तो आर्थ्रोपोडा मतलब इसी यही होता है कि ज्वाइंट अपेंडेजेस, ठीक है। तो इनका, इनके पास ज्वाइंट अपेंडेजेस होते हैं। फिर एक्सक्रीशन जो होता है यहाँ पे माल्फीजियन ट्यूब्यूल नाम की चीज से होता है, ठीक है। माल्फीजियन ट्यूब्यूल से एक्सक्रीशन होता है और इनके पास एक बैलेंसिंग ऑर्गन पाया जाता है, यानी शरीर को बैलेंस करने के लिए एक ऑर्गन पाया जाता है जिसको स्टेटोसिस्ट कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आर्थ्रोपोडा की जो बॉडी होती है ये तीन पार्ट में डिवाइड होती है, सॉरी ये गिल्स नहीं होगा, ये मैंने गलत लिख दिया है, यहाँ पे हेड होगा, ठीक है, मैं लिख देता हूँ यहीं पे, कुछ गलत हो जाता है तो बहुत अजीब लगता है, इतना अच्छा लिखा था, ठीक है। तो बॉडी जो होती है इसमें तीन पार्ट होते हैं, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन, ठीक। बॉडी में तीन पार्ट होते हैं। रेस्पिरेशन के लिए कई चीजें पाई जाती है, जैसे गिल्स पाई जाती हैं, बुक गिल्स पाई जाती हैं या बुक लंग्स पाई जाती हैं, और ट्रैकियल सिस्टम भी पाया जाता है। तो ये था आर्थ्रोपोडा का एवरीथिंग, मतलब हर चीज जो आपको सही से जाननी होगी, ठीक है, आर्थ्रोपोडा में। तो ये हो गया लार्जेस्ट फाइलम के बारे में आर्थ्रोपोडा। तो हम सिक्स कर चुके हैं, मतलब सेवन कर चुके हैं, ये सिक्स नहीं सेवन्थ है, तो मैंने दो चीजें गलत कर दी हैं, यहाँ पे सेवन लिखा जाएगा, ये आप मतलब सही कर लीजिएगा, यहाँ पे मैं अभी लिख दूंगा तो थोड़ा गंदा लगेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐसे ही लिखा देना लिखा रहने देना चाहता हूँ, आप यहाँ पे सेवन लिख लीजिएगा, ठीक। फिर आते हैं एट पे, आठवां है मोलस्का। मोलस्का जो होता है सेकंड लार्जेस्ट फाइलम, यानी दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा फाइलम है। इनमें जो होते हैं एक हम्प होती है, अच्छा यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं, ठीक। मोलस्का में जो बॉडी होती है इसमें तीन पार्ट होते हैं, हेड, फुट और विसरल हम्प। तो ये जो हम्प होती है इसके बारे में यहाँ बताया गया है। Hump has a covering called mantle. Hump जो होती है इसके पास एक कवरिंग होती है जिसको हम मेंटल कहते हैं, मेंटल नाम की चादर होती है इसके ऊपर, ठीक है। अब मेंटल कैविटी क्या होता है, space between mantle and hump. अब मेंटल और हम्प के बीच में जो थोड़ा सा स्पेस पाया जाता है उसको हम मेंटल कैविटी कहते हैं। अब मेंटल कैविटी की एक स्पेशलिटी है कि इसमें गिल्स होते हैं, मेंटल कैविटी के अंदर गिल्स लोकेटेड होते हैं, ये चीज इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। फिर इनमें एक रेस्पिंग ऑर्गन पाया जाता है। रेस्पिंग मतलब है छीलने वाला, जैसे आलू छीलने के लिए किचन में होता नहीं है एक पता नहीं क्या होता है, वो होता है आलू छीलने के लिए, वैसे यहाँ पे छीलने के लिए ऑर्गन पाया जाता है जिसको रेडुला कहते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है कि किसी ऑर्गन्स पे ये जब अटैक करते हैं मोलस्का जो होते हैं तो उसको काट सकते हैं, छील सकते हैं, ठीक। तो रेस्पिंग ऑर्गन यहाँ पाया जाता है जिसको रेडुला कहते हैं। एग्जाम्पल में हमारे पास पाइला है और ऑक्टोपस है, ये चीज दोनों आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मोलस्का सेकंड लार्जेस्ट है, ये ध्यान रखिएगा। और जो ऑर्थ्रोपोडा था ये सबसे बड़ा था, ठीक है, सबसे पहला, सबसे ज्यादा बड़ा ऑर्थ्रोपोडा, फिर उसके बाद मोलस्का, ठीक। तो आठ हो गया। अब नाइन्थ पे आते हैं। नाइन्थ है एकाइनोडर्मेटा। एकाइनोडर्मेटा जो होता है इसमें एंडोस्केलेटन होता है कैलकेरियस ऑसिकल्स का, यानी कैल्शियम से बनी हुई बोन्स का एंडोस्केलेटन होता है। फिर इसमें सिमेट्री दोनों तरह की पाई जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रेडियल और बाइलेटरल दोनों तरह की सिमेट्री पाई जाती है। रेडियल जो होती है वो एडल्ट में और बाइलेटरल जो होती है ये लार्वा में पाई जाती है, ठीक। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा सिमेट्री वाला पॉइंट। फिर है वाटर वेस्कुलर सिस्टम, इनके पास वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है। एग्जाम्पल है एस्टेरियास एखाइनस, ठीक। अब एक चीज ध्यान दीजिए, पहला, सबसे पहला जो हमने पढ़ा था, एक सेकंड, जो सबसे पहला हमने पढ़ा था पोरीफेरा, पोरीफेरा में वाटर कैनाल सिस्टम था, एकाइनोडर्मेटा में वाटर वेस्कुलर सिस्टम है। ये दोनों अलग अलग हैं, दोनों को ध्यान रखिएगा, अलग अलग, ठीक, दोनों एक दूसरे से अलग हैं, एक ही नहीं मिला ना दीजिएगा। फिर दसवें पे आते हैं, नाइन पढ़ चुके, टेंथ पे आते हैं हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा में हैव स्टोमोकॉर्ड, ठीक है, स्टोमोकॉर्ड नाम का स्ट्रक्चर पाया जाता है। वर्म लाइक एनिमल्स होते हैं हेमिकॉर्डेटा में। फिर इनमें जो एक्सक्रीशन होता है ये प्रोबोसिस ग्लैंड का होता है, ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। हेमिकॉर्डेटा में एक्सक्रीशन प्रोबोसिस ग्लैंड होता है। एग्जाम्पल है बेलेनोग्लोसस, ठीक। तो ये दस फाइला हम हो गए, तो दस फाइला हम पढ़ चुके हैं और टोटल इलेवन फाइला है, तो ग्यारहवां फाइला ये है कॉर्डेटा। तो आप देख रहे हैं कितने आसानी से हम आखिरी में पहुंच गए हैं और आपको कुल मतलब दस या ग्यारह मिनट टोटल हुए हैं। ग्यारह मिनट में हमने ग्यारह फाइला खत्म कर दिए, बताइए, ठीक। तो इतनी जल्दी हो सकता है। आखिरी आते हैं यानी कॉर्डेटा पे, आखिरी फाइला में। कॉर्डेटा थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, एकदम थोड़ा सा, इसको मैं अगर पूरा दिखाऊं आपको तो इस तरह से है, ऐसा, ठीक है। ये पूरा पूरा कॉर्डेटा है, लेकिन इसमें काफी सारा डिवीजन है, ऐसा नहीं कि आपको समझ में नहीं आएगा, मैं समझा दूंगा सारी चीजें, ठीक। यहाँ शुरू करते हैं। तो कॉर्डेटा आप देख रहे हैं, कॉर्डेटा में दो पार्ट हैं, प्रोटोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा। प्रोटोकॉर्डेटा जो होते हैं वो यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा को मिला के कहा जाता है। यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा दोनों सब फाइलम है, जैसे कॉर्डेटा एक फाइलम है और यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा सब फाइलम है। अब यूरोकॉर्डेटा सिफेलोकॉर्डेटा को मिला के प्रोटोकॉर्डेटा कहा जाता है, ठीक है। तो अब एक एक करते हैं, करके दोनों पढ़ते हैं। पहला यूरोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा में notochord present in larva tail only. Notochord जो होती है लार्वा में प्रेजेंट होती है, वो भी सिर्फ टेल में, ठीक, बाद में नहीं आएगी। एग्जाम्पल है एसिडिया और सेल्पा। सिफेलोकॉर्डेटा होते हैं, notochord is present in whole body. Notochord पहली बात तो पूरी बॉडी में प्रेजेंट होती है एंड रिमेन्स होल लाइफ, और पूरी जिंदगी तक रहती भी है, ठीक है। तो सिफेलोकॉर्डेटा यूरोकॉर्डेटा में एक डिफरेंस का पॉइंट होता है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल है ब्रांकियोस्टोमा, ठीक, ये दोनों एग्जाम्पल ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया प्रोटोकॉर्डेटा, यानी कॉर्डेटा का एक पार्ट आपने पढ़ लिया प्रोटोकॉर्डेटा। दूसरा वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आसान है, क्योंकि सारी चीजें हमें ज्यादातर पता रहती हैं।
अब वर्टिब्रेटा जो होता है इसमें notochord present in embryonic stage only. Notochord जो होती है सिर्फ एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, एम्ब्रियो वाले स्टेज में, ठीक है, पूरी जिंदगी नहीं रहती। At adult notochord changes to vertebral column, और जब एडल्ट हो जाते हैं यानी बड़े हो जाते हैं तो नोटोकॉर्ड जो होती है वो वर्टिब्रल कॉलम में चेंज हो जाती है। जैसे हम लोग हैं, जैसे इंसान जो होते हैं हम लोग भी वर्टिब्रेटा में आते हैं ना, क्योंकि हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम होती है, ठीक। नोटोकॉर्ड जो होती है एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, लेकिन जैसे ही हम बड़े होते हैं थोड़ा सा हमारे पास वर्टिब्रल कॉलम आ जाती है, ठीक, इसी वजह से वर्टिब्रेटा कहा जाता है। अब आप देख रहे हैं वर्टिब्रेटा जो होता है इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया। मैंने क्या NCERT ने किया, मतलब मैंने यहाँ पे लिखा है। जो वर्टिब्रेटा होता है यहाँ पे आए हैं एग्नाथा, और यहाँ से अगर यहाँ आए तो नैथोस्टोमेटा। एग्नाथा जो होता है वो ऐसा सुपर क्लास होते हैं ये दोनों, ठीक है, एग्नाथा और नैथोस्टोमेटा सुपर क्लास कहलाते हैं, ठीक। अब एग्नाथा जो है इसमें जॉ नहीं होता, लैक्स जॉ, जबड़ा नहीं होता है, ठीक है। और इसका एक ही एग्जाम्पल आपको पढ़ना है साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा एक अकेला फाइलम है जो कि एग्नाथा में आपको पढ़ना है। नैथोस्टोमेटा में जॉ होता है और इसमें आपको दो पढ़ने हैं, पाइसेस और टेट्रापोडा, ठीक। तो सबसे पहले नैथोस्टोमेटा का हम पढ़, ओ, एग्नाथा का हम पढ़ लेते हैं साइक्लोस्टोमा। साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमा जो होती है एक तरह की मछली समझ ली होती है, क्योंकि पानी में रहते हैं ये लोग, ठीक है। एक्टोपैरासाइट होते हैं, मतलब किसी दूसरे की बॉडी के ऊपर रहते हैं, जैसे जो जू होती है, जुआ, वो हमारे सर के ऊपर रहती है, इसी वजह से उसको एक्टोपैरासाइट कहता जाता है। एक्टो मतलब बाहर की ओर रहना, ठीक। एंडो अगर लिखा होता है तो शरीर के अंदर रहना, तो ये एक्टोपैरासाइट होते हैं, यानी ये एक छोटी मछली टाइप के होते हैं जो कि दूसरी बड़ी मछलियों पर रहते हैं, ठीक। छह से पंद्रह पेयर गिल स्लिट्स पाए जाते हैं, यहाँ पे छह से पंद्रह पेयर गिल स्लिट्स पाए जाते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यह NEET में काफी बार पूछा जा चुका है, ठीक। फिर अनपेयर्ड फिन्स, फिन्स जो होते हैं यहाँ पे अनपेयर्ड होते हैं, यानी पेयर में फिन्स नहीं पाए जाते हैं। फिन्स जाते हैं आप पंख जो होते हैं इनके मछलियों के, जिससे वो तैरते हैं। एग्जाम्पल है पेट्रोमाइजॉन, ये एग्जाम्पल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर आते हैं नैथोस्टोमेटा पे। अब नैथोस्टोमेटा आप पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद चीजें खत्म हो जाएंगी। इसमें जॉ होता है, अब इसमें दो पार्ट है, पाइसेस, पाइसेस मतलब फिश, जितनी भी फिश होती है वो पाइसेस में आती है। टेट्रापोडा मतलब होता है चार पैर वाले, चार पैर वाले जो होते हैं वो टेट्रापोडा में आते हैं। अब पाइसेस की बात करें तो इसमें दो चीजें पढ़नी है आपको, कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टिक्थिस। कॉन्ड्रिक्थिस जो होता है इनको कार्टिलेजिनस फिश कहते हैं, इनमें प्लेकॉइड स्केल्स पाई जाती हैं, स्केल्स मतलब धारियां पाई जाती हैं, प्लेकॉइड नाम की, ठीक है। इंपॉर्टेंट फीचर ये है, male pelvic fins be have claspers. जो मेल पेल्विक फिन्स होते हैं यानी मेल में जो फिन्स होते हैं उनमें क्लैस्पर पाए जाते हैं। क्लैस्पर एक तरह का मतलब छोटा सा ऑर्गन है समझ लीजिए, जो कि रिप्रोडक्शन करने में हेल्प करता है, ठीक। तो male pelvic fins have claspers और नो एयर सैक्स, ये भी इंपॉर्टेंट है। इनमें एयर सैक नहीं होता, इस वजह से ये लगातार तैरती रहती हैं। अगर ये लगातार नहीं तैरेंगी तो ये डूब जाएंगी, जैसे पानी में एक जगह रुक, रुक नहीं सकती है ऐसी मछलियां, ठीक। तो कॉन्ड्रिक्थिस एयर सैक्स नहीं होता, इस वजह से पानी में एक जगह नहीं रुक सकती। ऑस्टिक्थिस को हम बोनी फिशेस कहते हैं, इनमें चार पेयर गिल्स पाए जाते हैं, ठीक। इनकी जो स्केल्स होती हैं उनको हम साइक्लॉइड या टेनॉइड कहते हैं और इनमें एयर सैक पाया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों लगभग एक दूसरे के अपोजिट ही देखने में लगती हैं, तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इस वजह से मैंने एक साथ लिख दिया है। तो ये हो गई फिशेस, स्पाइसेस के बारे में, ये चीज जरूर याद रखिएगा, फोर पेयर गिल स्लिट्स, क्योंकि ऑस्टिक्थिस में फोर पेयर होता है, तो यहाँ पे आपने पढ़ा था साइक्लोस्टोमेटा में छह से पंद्रह पेयर। तो ये चीजें कभी कभी कंफ्यूजिंग होती है, जो कि NEET में काफी, NEET इसका काफी फायदा उठाता है कंफ्यूजिंग चीजों का, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा।
फिर आते हैं टेट्रापोडा में। टेट्रापोडा में ये टोटल चार चीजें जो कि आपके जस्ट सामने लिखी हुई हैं, ठीक। शुरुआत में एम्फी, रेप्टिलिया, एम्फीबिया और नीचे एव्स और मैमल्स, ठीक। टेट्रापोडा मतलब चार पैर जरूरी नहीं है, चार पैर, जैसे हम लोग हैं मैमल्स है तो दो हाथ दो पैर, इस तरह भी कह सकते हैं। पोडा मतलब होता है लिम्ब, लिम्ब मतलब होता है हाथ पैर, ठीक है। तो टेट्रापोडा मतलब चार हाथ पैर, टोटल चार होने चाहिए बस। रेप्टिलिया की बात करें तो इसमें have dry and cornified skin. Cornified मतलब होता है थोड़ा कांटे टाइप की स्किन होती है, उठी हुई होती है, जैसे आपने क्रोकोडाइल की स्किन देखी है, ठीक है, ऊपर से उठी हुई रहती है थोड़ा, तो इसी वजह से इनके ड्राई होती है, कॉर्निफाइड स्किन होती है। इनमें तीन चैम्बर हार्ट पाया जाता है एक्सेप्ट क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल एक अकेला रेप्टाइल है जिसमें चार चैम्बर हार्ट पाया जाता है, इसी वजह से यहाँ पे एक्सेप्ट क्रोकोडाइल लिखा है, बाकी सब में तीन चैम्बर हार्ट, ठीक। तो रेप्टिलिया का ये दोनों फीचर ध्यान में रखना है। एम्फीबिया होता है dual mode life. Dual mode जो पानी में भी रह सकते हैं और लैंड पे भी रह सकते हैं, उनको एम्फीबिया कहते हैं, जैसे फ्रॉग, ठीक। इनका जो ईयर होता है वो टिम्पेनम के नाम से जाना जाता है, या टिम्पेनम जो होता है एक तरह का ईयर होता है, इनके पास पाया जाता है, ठीक। तो ईयर जो होता है इनमें एम्फीबिया में याद रखिएगा टिम्पेनम होता है, ठीक। एलिमेंट्री, यूरिनरी और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, ये दो तीनों जो हैं एलिमेंट्री ट्रैक, यूरिनरी ट्रैक और रिप्रोडक्टिव ट्रैक, ये तीनों एक ही चैम्बर में खुलते हैं जिसको हम क्लोएका कहते हैं, ठीक। तो देखिए alimentary, urinary and reproductive tract open into same chamber called cloaca. Cloaca नाम का एक चैम्बर होता है, ये तीनों उसी में खुलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल है राना, राना जिसको फ्रॉग कहते हैं, और हाइला, हाइला जिसको ट्री फ्रॉग कहा जाता है, ठीक। अब ये सारी चीजें जो कॉमन नेम मैं बता रहा हूँ कि राना को फ्रॉग कहते हैं, ये सारी चीजें मैंने लिखी हुई हैं अभी आगे जस्ट, ठीक है। तो अब आते हैं एव्स पे। एव्स मतलब पंछी, जो बर्ड्स होती हैं उनको एव्स कहा जाता है। इनमें फुल्ली ऑसिफाइड बोनी स्केलेटन होता है। फुल्ली ऑसिफाइड स्केलेटन मतलब होता है टोटल बोन का बना स्केलेटन। जैसे हमारा स्केलेटन जो होता है उसमें बोन और इसके अलावा कार्टिलेज भी होते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ बोन का बना हुआ स्केलेटन होता है, ठीक है। फिर इसमें न्यूमेटिक बोन्स होती है, जो लंबी बोन्स होती हैं उनके अंदर एयर कैविटी पाई जाती है, हैव एयर कैविटी, इन्हें कहते हैं न्यूमेटिक बोन्स। न्यूमेटिक बोन्स मतलब ऐसी बोन्स जिनमें एयर कैविटी पाई जाती है, ठीक है। इससे इनका जो वजन होता है कम होता है तो उड़ आसानी से सकती है, ठीक है। फिर है एडिशनल चैम्बर इनमें पाए जाते हैं क्रॉप और गिजर्ट नाम के। क्रॉप और गिजर्ट ऐसे चैम्बर्स होते हैं जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं, तो इनमें एडिशनल चैम्बर भी पाए जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। फिर है मैमल्स। मैमल्स में हैव मैमरी ग्लैंड, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से हमारा नाम मैमल पड़ा है क्योंकि हमारे पास मैमरी ग्लैंड होता है, ठीक। मैमरी मतलब दूध पिलाने वाला gland. Have hairs on body, हमारे बॉडी पे हेयर होते हैं। Mammals are viviparous except Ornithorhynchus. Ornithorhynchus को छोड़ दे तो बाकी सारे मैमल जो होते हैं वीवीपेरस होते हैं, यानी डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं। ऑर्निथोरिंकस जो होता है इसको प्लेटिपस कहते हैं कॉमनली, जो ऑर्निथोरिंकस होता है। तो ऑर्निथोरिंकस जो होता है ये ओवीपेरस होता है, यानी अंडे देता है। बाकी मैमल्स जो होते हैं वीवीपेरस होते हैं, यानी डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं। ओनली मैमल दैट फ्लाई, केवल एक अकेला ऐसा मैमल है जो कि फ्लाई करता है, जो कि है बैट। बैट मतलब चमगादड़। चमगादड़ एक तरह का मैमल होता है, ठीक है, जो कि फ्लाई कर सकता है। तो ये चार पॉइंट आपको मैमल के बारे में ध्यान रखना है। तो बस खत्म हो गया। मतलब अगर आपको सिर्फ बोर्ड की तैयारी करनी है तो आपका पूरा का पूरा यहाँ पे टोटल सत्रह मिनट लगे हैं, टोटल सत्रह मिनट के आसपास लगे हैं और आपको पूरा का पूरा चैप्टर मैंने समझा दिया एकदम अच्छे से, ठीक है। लेकिन अगर आपको NEET की तैयारी करनी है तो आपके लिए ये है पार्ट जो कि मैं कह रहा था, जिसमें आपको हर एक चीज, हर एक एग्जाम्पल बताए जाएंगे, ठीक है। तो एक सेकंड, हाँ अब ठीक है, और थोड़ा बड़ा कर देते हैं, हाँ अब सही है। अब हम यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स और सारे एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट है मीजोग्लिया जो लेयर होती है वो कहाँ पाई जाती है, सीलेंट्रेटम पाई जाती है। दूसरा पॉइंट है सेगमेंटेशन सिर्फ एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, इन तीन जगह पाया जाता है। तीसरा पॉइंट है नोटोकॉर्ड और हार्ट जो होता है, ह्यूमन का हार्ट, हमारा हार्ट, ठीक है, ये दोनों मीजोडर्मली डिराइव्ड होते हैं, यानी मीजोडर्म की लेयर जो होती है उससे निकले होते हैं। ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने अलग से लिख दिए हैं। अब शुरू करते हैं एग्जाम्पल्स। अब आती है एग्जाम्पल की बारी। अब हम हर एक एग्जाम्पल को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। पहला पोरीफेरा, हमने पहला फाइलम पोरीफेरा पढ़ा था। फाइलम पोरीफेरा में तीन एग्जाम्पल हैं, साइकॉन, यूस्पॉन्जिया, स्पॉन्जिला। साइकॉन को हम कॉमनली स्काइफा कहते हैं, यूस्पॉन्जिया को बाथ स्पंज कहा जाता है, स्पॉन्जिला को फ्रेश वाटर स्पंज कहा जाता है, ठीक। तो ये है सिंपल नाम, ये कॉमन नेम, ठीक। ये साइंटिफिक वाले और ये कॉमन नेम, ये जरूर याद रखिएगा, क्योंकि यही पूछा जाता है कि बाथ स्पंज किसको कहते हैं, फ्रेश वाटर स्पंज कौन सा है, ठीक। फिर आपको ये वाला ऑप्शन दिया होता है तो आपको बताना होता है, तो ये इंपॉर्टेंट जरूरी है। फिर आते हैं सीलेंट्रेटा पे। सीलेंट्रेटा पे पहला फाइसेलिया, जिसको पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, NEET में पूछा गया है। फाइसेलिया को पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं। एडम्सिया जिसको सी एनिमोन कहते हैं, पेनेटुला जिसको सी पेन कहते हैं, जॉर्जोनिया जिसको सी फैन कहते हैं, और मियांड्राइना जिसको ब्रेन कोरल कहते हैं। तो ये सीलेंट्रेटा का पार्ट है जिसको, अच्छा ऐसा नहीं है कि सारे एग्जाम्पल मैंने एक भी ऐसा नहीं है एग्जाम्पल जो कि मैंने बाहर से दिया हो, सारे के सारे एग्जाम्पल NCERT के हैं, ठीक है। हो सकता है आपने पढ़ा ना हो, क्योंकि काफी कई, कई बार मैं भी जब पहली बार इस इन एग्जाम्पल्स को पढ़ता हूँ ना तो मुझे लगता है कि ये NCERT के बाहर है, लेकिन जब मैंने NCERT उठा के देखी थी सारे एग्जाम्पल NCERT के थे, ठीक है, सब मैंने NCERT से कॉपी किया है। तो सीलेंट्रेटा के ये सारे एग्जाम्पल हैं। फिर आते हैं टीनोफोरा, टीनोफोरा में। टीनोफोरा में दो ही एग्जाम्पल है, कॉमन नेम है ही नहीं। पहला प्लूरोब्रैकिया और दूसरा टीनोप्लेना, ठीक, ये हो गया टीनोफोरा। फिर आते हैं प्लेटीहेलमिन्थिस। प्लेटीहेलमिन्थिस में पहला है प्लेनेरिया, दूसरा टीनिया, टीनिया का कॉमन नेम है टेपवर्म, और फिर फैशियोला, फैशियोला का हम लीवर फ्लूक कहते हैं, ठीक। प्लेनेरिया के बारे में एक चीज आप ध्यान रखिएगा, इनके पास रीजनरेशन कैविटी, अ, मतलब कैपेसिटी बहुत होती है, हाई रीजनरेशन कैपेसिटी, मतलब इनको काट दिए, अगर आप बीच से काट देंगे तो ये आसानी से फिर से रीजनरेट कर जाते हैं, ठीक है। तो प्लेनेरिया के बारे में ये याद रखना है। तो ये हो गया प्लेटीहेलमिन्थिस का एग्जाम्पल। फिर आते हैं एस्केहेलमिन्थिस में तीन एग्जाम्पल है, एस्केरिस जिसको आप राउंड वर्म कहते हैं, वुचरेरिया जिसको फाइलेरियल वर्म कहते हैं क्योंकि ये फाइलेरिया बीमारी करता है, ठीक है, एनसाइक्लोस्टोमा जिसको आप हुक वर्म कहते हैं। ये तीन आपको एस्केलमिन्थिस में याद रखने हैं। फिर आते हैं एनेलिडा। एनेलिडा में पहला नेरिस जिसमें पैरापोडिया पाया जाता है, ये कॉमन नेम नहीं है, पैरापोडिया पाया जाता है, ठीक है। मैं इसको अंडरलाइन कर दे रहा हूँ नहीं तो आप कंफ्यूज कर दें। पैरापोडिया पाया जाता है जिससे हेल्प इन लोकोमोशन, ठीक, नेरिस में पैरापोडिया पाया जाता है। फेरेटीमा जो कि अर्थवर्म कहते हैं जिसको कॉमनली, और हीरोडिनो, हीरोडिनेरिया जिसको ब्लड सकिंग लीच कहते हैं। तीनों एग्जाम्पल ध्यान रखिएगा, ठीक। ये एनेलिडा हो गया। फिर आते हैं आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा में इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट ये तीन है, इसमें कैटेगरी एक्चुअली बनाई गई है। पहला इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट मतलब जिससे हमें पैसा मिलता है, जैसे हनी बी, हनी बी से हमें शहद मिलता है तो पैसा मिलता है। एपिस, एपिस को हनी बी कहते हैं, एपिस साइंटिफिक नेम है, honey bee common. Bombyx silkworm कहते हैं, लेसीफर जिसको लैक इंसेक्ट कहते हैं, ठीक। ये तीन ध्यान रखिएगा जिसमें हमें पैसा मिलता है, ठीक है, जिससे जैसे सिल्क वर्म से हमें सिल्क मिलता है, ठीक है। लेसीफर से कुछ लैक टाइप का मिलता है, लैक हम पता नहीं है मुझे क्या होता है, लेकिन लैक भी एक तरह का इंडस्ट्रियल मटेरियल है। फिर ग्रिगेरियस पेस्ट, ग्रिगेरियस पेस्ट मतलब ऐसे पेस्ट जो कि झुंड में चलते हैं और मतलब उसको नुकसान पहुंचाते हैं, फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक। तो ग्रिगेरियस मतलब होता है झुंड में चलने वाले पेस्ट। लोकस्ट, लोकस्ट जो होते हैं जिसको आप टिड्डा कहते हैं, वो फसल को काफी नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। जो फार्मर होते हैं उनसे आप पूछिएगा तो काफी नुकसान पहुंचाता है लोकस्ट जो होता है, ठीक। तो इसको ग्रिगेरियस पेस्ट कहते हैं। फिर है living fossil. Living fossil Limulus यानी किंग क्रैब। लिविंग फॉसिल मतलब होता है कि ऐसा एनिमल, ऐसा जानवर जिसमें कुछ खास चेंज नहीं हुआ है जब से एवोल्यूशन हो रहा है। तो लिविंग लिमुलस जो है यानी किंग क्रैब, ये जैसा शुरुआत में था वैसे ही आज तक है, इसी वजह से इसको लिंग लिविंग फॉसिल कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है आर्थ्रोपोडा। अब इसके बाद आते हैं मोलस्का पे, ठीक। मोलस्का जो होता है इसमें एग्जाम्पल है पहला पाइला, काफी ज्यादा एग्जाम्पल है, जिसे एप्पल स्नेल कहा जाता है। पिंकटाडा पर्ल ऑयस्टर कहते हैं, पर्ल मतलब होता है मोती। सीपिया जिसको कटल फिश कहते हैं, लोलिगो स्क्विड कहते हैं, ऑक्टोपस डेविल फिश कहते हैं, एप्लाइसिया सी हेयर कहते हैं, हेयर मतलब होता है रैबिट, मतलब रैबिट और हेयर एक ही लगभग एक ही होते हैं, हेयर मतलब होता है खरगोश, ठीक है। फिर डेंटेलियम जिसको टस्क सेल कहते हैं, और चीटोप्लूरा जिसको चीटॉन कहते हैं, ठीक है, चीटोप्लूरा और चीटॉन, ठीक। तो ये हो गया मोलस्का का। फिर आते हैं एकाइनोडर्मेटा। एकाइनोडर्मेटा में एस्टेरियास है जिसको स्टारफिश कहते हैं, एकाइनस है जिसे सी अर्चिन कहते हैं, एंटीडॉन है जिसे सी लिली कहते हैं, कुकुमेरिया है जिसे सी कुकुम्बर कहते हैं, ऑफ्यूरा है जिसे ब्रिटल स्टार कहते हैं। ब्रिटल मतलब होता है खुरदुरा, ठीक। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको बस ध्यान में रखना है किसी तरीके से, एक जगह लिखने से आसान हो जाता है याद करना, ठीक है। अब एक काम करिए, आप एक दिन में सिर्फ एक फाइलम का याद रखिए। जैसे आज मंडे है तो आज सिर्फ इकाइनोडर्मेटा का याद करेंगे। अब इसी तरह करिए, आठ दस दिन में आपको सारे एग्जाम्पल याद हो जाएंगे, ठीक है। तो एक दिन में सिर्फ एक फाइलम लीजिए, बस एक ही फाइलम याद रखिए। फिर आते हैं हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा में दो एग्जाम्पल है, बेलेनोग्लोसस, सैकोलोग्लोसस, ठीक, कोई कॉमन नेम नहीं है। फिर आता है कॉर्डेटा। कॉर्डेटा में क्या क्या है? यूरोकॉर्डेटा में तीन एग्जाम्पल, एस्किडिया, सेल्पा, डोलियुलम, ठीक, यही याद रखना है, कोई कॉमन नेम नहीं है। सिफेलोकॉर्डेटा में ब्रैंकियोस्टोमेटा, ब्रैंकियोस्टोमेटा दो कॉमन नेम बताया गया है, एम्फियोक्सस या लैंसलेट बोला जाता है, ठीक। तो एम्फियोक्सस जो है ये नाम पूछा गया था NEET में, तो ये ध्यान रखिएगा खासकर। फिर वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा में साइक्लोस्टोमेटा है जिसमें पेट्रोमाइजोन है जिसको लैम्प्रे कहते हैं, माइक्सिन है जिसको हैगफिश कहते हैं, ठीक। साइक्लोस्टोमेटा के दो एग्जाम्पल पेट्रोमाइजोन और माइक्सिन। फिर है कॉन्ड्रोथिस। कॉन्ड्रोथिस में कई सारी फिशेज आ जाती हैं, जैसे टॉर्पीडो। टॉर्पीडो को इलेक्ट्रिक रे कहते हैं। इलेक्ट्रिक रे इसलिए कहते हैं क्योंकि इलेक्ट्रिक ऑर्गन पाया जाता है। मैंने ऑर्गन गलती से लिख दिया था, इस वजह से काट दिया हूँ, ठीक है। तो टॉर्पीडो को बोलते क्या है? इलेक्ट्रिक रे। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इलेक्ट्रिक ऑर्गन पाया जाता है, ये करंट मारती है, ऐसी मछलियां होती है, ठीक। फिर ट्राइगॉन, ट्राइगॉन के पास पॉइजन स्टिंग पाई जाती है, यानी पॉइजन की सुई पाई जाती है, जिसको इसी वजह से इसको स्टिंग रे बोलते हैं ट्राइगॉन को, ठीक। फिर है स्कॉलियोडॉन जिसको डॉग फिश बोलते हैं, प्रिस्टिस जिसको सॉ फिश बोलते हैं। सॉ मतलब होता है आरी, तो जो प्रिस्टिस होती है ना, इसका जो मुंह होता है उसके सामने आरी के तरह का स्ट्रक्चर लगा होता है, इस वजह से सॉ फिश कहते हैं। फिर कार्केरोडॉन जिसे ग्रेट व्हाइट शार्क कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया कॉन्ड्रोक्थिस। अब थोड़ा सा और बचा है, अब आते हैं ऑस्ट्रिक्थिस में, जिसमें है एक्सोसिटस जिसे फ्लाइंग फिश कहते हैं, हिप्पोकैम्पस जिसे सी हॉर्स कहते हैं। अब इन दोनों को मैंने ग्रुप किया है क्योंकि ये दोनों मैरीन फिशेज हैं, ठीक है, मतलब समुद्र में पाई जाने वाली, खारे पानी वाले में, ठीक। तो इसके आगे मैं लिख देता हूँ मैरीन, ठीक, ये दोनों मैरीन है। फिर है लेबियो जिसको रोहू कहते हैं, कैटरा जिसको कैटरा ही बोलते हैं, बस स्पेलिंग चेंज है, क्लेरियास जिसे मांगुर बोलते हैं, और ये तीनों फ्रेश वाटर हैं। ये सारी चीज़ें NCERT की हैं, कोई भी चीज़ मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ, ठीक, क्योंकि मेरे टीचर जब पढ़ाते तो मुझे लगता था कि ये सारी चीज़ें ऐड कर रहे हैं। <laughs> मैंने NCERT ऐसी पढ़ी है कि कुछ लगता ही नहीं था पहले कि ये सारी चीज़ें NCERT में है भी, अब पता चला कि है जब खुद पढ़ रहा हूँ तो। बेटा, बेटा को, अच्छा बेटा जिसे फाइटिंग फिश कहते हैं, फिर टेरोफाइलम जिसे एंजल फिश कहते हैं, और ये दोनों हैं एक्वेरियम फिशेस, यानी एक्वेरियम में लाई जाने वाली, रखे जाने वाली, एक्वेरियम, ठीक। तो ये तीन कैटेगरी बनाई थी NCERT ने, इसी वजह से मैंने बना दी यहाँ पे। फिर आते हैं एम्फीबिया पे। एम्फीबिया पे जो बूफो होता है जिसे टोड कहते हैं, राना इसको फ्रॉग कहते हैं, हाइला होता है जिसे ट्री फ्रॉग कहते हैं, सेलेमेंडर, सेलेमेंड्रा जिसे सेलेमेंडर कहते हैं, और इक्टियोप्थिस जो कि इंपॉर्टेंट है इसे लिम्बलेस एम्फीबिया कहते हैं, ठीक है। तो मैं लाइन भी कर दे रहा हूँ अंडरलाइन, लिम्बलेस एम्फीबिया कहा जाता है इक्टियोफिस को, ठीक।
ये चीज़ ध्यान रखिएगा। फिर आते हैं रेप्टीलिया। रेप्टीलिया में चिलॉन है जिसे टर्टल कहा जाता है, टेस्ट्यूडो जिसे टॉर्टाइज कहते हैं, कैमिलियन जिसे ट्री लिजर्ड कहते हैं, कैलोट्स जिसे गार्डन लिजर्ड कहते हैं और हेमीडेक्टाइलिस जिसे वॉल लिजर्ड कहते हैं, ठीक। तो जो भी लिजर्ड है तीनों सारी लिजर्ड देख लीजिए यहीं पे रेप्टाइल में, ठीक। इसके अलावा इसकी एक कैटेगरी है पॉइजनस स्नैक्स, ठीक है, रेप्टीलिया की एक कैटेगरी है ये पॉइजनस स्नैक्स। इनमें तीन के बारे में बताया गया, नाजा, वाइपरा और बेंगारू। नाजा जो होता है इसको कोबरा कहते हैं कॉमनली, जिसे आप कोबरा कहते हैं, ठीक। वाइपरा को वाइपर कहते हैं और बेंगारू को क्रेत कहते हैं। ये तीनों जो है पॉइजनस स्नैक है जिनमें पॉइजन पाया जाता है, ठीक। फिर आते हैं बर्ड्स और मैमल्स। ये हमारा आखिरी टॉपिक है, बर्ड्स और मैमल्स। बस बर्ड्स जो होती हैं इनमें कार्वस बताया गया क्रो को, ये साइंटिफिक नेम है, ये कॉमन वाले। कार्वस का है क्रो, कोलंबा पिजन को कहते हैं, सिटेकुला पैरट को कहते हैं, स्ट्रूथियो ऑस्ट्रिच को कहते हैं, पावो पिकॉक को कहते हैं, एप्टेनोडाइटिस एप्टेनोडाइट्स पेंगुइन को कहते हैं और नियोफ्रॉन, नेफ्रॉन नहीं, नियोफ्रॉन वल्चर को कहते हैं, ठीक। फिर आते हैं मैमल्स पे। मैमल्स में है ऑर्निथोरिंकस जिसको हम प्लेटिपस कहते हैं, मार्कोपस जिसे कंगारू कहा जाता है, टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स, इसी को बैट एक्चुअली कहते हैं, चमगादड़ में यहाँ पे लिख देता हूँ बैट, बैट वो बैट बॉल वाला बैट नहीं, चमगादड़ वाला बैट, ठीक। टेरोपस जिसे फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं या बैट कहते हैं, Camelus camel, Macaca monkey, Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus horse, Delphinus dolphin, Balaenoptera blue whale. Balaenoptera important है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक। फिर पैंथेरा लियो जिसे लायन कहते हैं, पैंथेरा टिग्रिस जिसे टाइगर कहते हैं। तो ये हो गया मैमल्स। तो उम्मीद करते हैं आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी और सारे एग्जाम्पल भी आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा टोटल पांच पेज जिससे हमने शुरुआत की थी, ठीक। अभी मैं ज्वाइन करूंगा इसको, इसको और इसको, एक सेकेंड, हाँ, इनको तीनों को ज्वाइन करूंगा अलग, और ये दोनों एग्जाम्पल वाले हैं, एक पेज ये एग्जाम्पल का, ये पीछे एग्जाम्पल और एक ये, ठीक है। बाकी अगर आपको वो चाहिए pdf तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया जो कि मेरी वेबसाइट पे ले जाएगा डायरेक्ट, और उस वेबसाइट से आप तुरंत मतलब जस्ट pdf लिखा रहेगा, उस pdf पे क्लिक करिएगा, डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, और उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा, और थोड़ा शेयर वेयर कर दीजिएगा यार, ठीक है। तो Animal kingdom का ये Mind map रहा, टोटल चार मतलब Mind map हम लोग अभी तक बना चुके हैं, जिसमें से ये मुझे ऐसा लगता है, वैसे मुझे बोलना नहीं चाहिए लेकिन ऐसा मुझे लगता है कि Animal kingdom का इस तरह का Mind map और इस तरह का रिवीजन जो आपका है वो पूरे यूट्यूब पे मुझे लगता नहीं है कि कहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आपको लगता है ऐसा तो मतलब मुझे बताइएगा कमेंट करके कि इससे अच्छा कहाँ पे आपको मिल रहा है। तो मुझे नहीं लगता है कि इससे अच्छा आपको कहीं मिलने वाला है। वैसे मुझे ये कहना नहीं चाहिए लेकिन कह दे रहा हूँ क्योंकि मेहनत काफ़ी की है ना यार, तो कहना बनता है, ठीक है, थोड़ा बहुत कहना बनता है, ठीक।
तो ठीक है, आज का, आज के वीडियो में इतना ही। चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और कमेंट करके बताइएगा किस चैप्टर का वो चाहिए, क्या कहते हैं, Mind map, ठीक है। तो अगले चैप्टर में मतलब किस चैप्टर का पहले चाहिए या बाद में चाहिए। वैसे तो मैं सीक्वेंस वाइज बना रहा हूँ, जैसे पहला चैप्टर का बनाया, फिर दूसरे का, फिर तीसरे का, फिर चौथे का आज बना दिया, अब कल पांचवें का चैप्टर का बनाऊंगा, ठीक है। लेकिन सीक्वेंस वाइज तो मैं बना रहा हूँ, लेकिन अगर आपको कोई, मतलब सीक्वेंस से हटके कोई चाहिए तो उसके लिए कमेंट करिएगा, ठीक। बाकी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। Very thank you very much.